पापा शेर आया शेर एक गाउं में एक छरवाही रहता था वह रोज बेडबक्रियों को गास शराने के लिए पास के जंगल में लेजाता था वह बेडबक्रिया दिन बर गास कातेते वह शरवाही तो बहुत शरारती था सब के साथ शरारत करता था पह छोटा और ना समझ है ना मस्ती करता है आगे बड़ा होगा तो समझ जाएगा बदल जाएगा एसे कोई उसे कुछ नहीं बोलता था एसे दिन बीद गए बह चरवाही की शेतानिया तो बढ़ते ही जा रही थी एक दिन हमेशा की तरह सारे वक्रियों को लेकर पहाडी पर जाता था पहाडी के पास उसके पापा और उनके साथी लकडिया काट रहेते आज किसी भी तरह इन सब को परिशान करना है लेकिन क्या करने से इन सब को परिशान कर पाऊंगा एसे सोच में पढ़ गया अच्छानक उसने एक सोचा और तुरन बिना कुछ सोचते हुए जोर से पापा शेर शेर आया शेर एसे छिला रहा था लकडिया काट रहे पापा के साथ उनके साथी तनाओं में बागते हुए पहाडी के उपर पहुच गए आके देखने से उदर शेर था ही नहीं जब को परशानी में देख वच्छर भाई बहुत हसते हुए कहा आप सबने तो मेरे बातों पर विश्वास कर लिया पापा चोटा बच्छा समझ कर सब उसे गुस्से से देख कर डाटते हुए जा रहे थे वह लड़के को बहुत मस्ती सूज रही थी फिर सब वापस लकडिया काटते हुए व्यस्त थे पापा शेर शेर सच में शेर करके छिलाना शूरू कर दिया यह सुन के सब लोग एक्षन विचार करने पर भी क्या पता सच हो तो सोच कर फिर से सब कुछ जहां का वहाँ चोड़ कर चिन्ता में बागते हुए गए पर वहाँ शेर ना होने से वह समझ गए इस बार उन्हें बहुत गुसाया हे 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 फिर से मेरे बातों को मान कर दोख आगा गए करके हस पड़ा हा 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 ओई लड़के यह तुम्हें अच्छा नहीं होगा हर बार तुमारी आवाज सुनके हम अपने काम छोड़ कर आ रहे हैं अगर फिर से एसे पागल हरकते किया तो इस बार चार लगाऊंगा बाकी सब लोग भी उसे समझा कर पीछे मुड़ गए उनका गुसा देखकर वह लड़का फिर से एसे ना करने की सोच रहा था एसे कुछ समय बार सच में उन बेड़ बक्रियों के पास शेर आया वह लड़का बहुत डर गया बहुत तुरंच शेर से बचकर पास के एक पेड़ पर छेड़ कर बेड़ गया फिर जोर से पापा शेर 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 आया शेर सच में शेर आया पापा शेर कोई मुझे बचाओ बचाओ चिला रहा था वो अवाज सुनके पहाड़ी के नीचे काम कर रहे हैं लोग ले फिर से एसे ही मस्ती कर रहा है सोचकर इस पार कोई मदद करने गया ही नहीं सब अपने अपने काम में जुट गए शेत एक बकरी की शिकार करके ले गया उससे बैबी धोकर ठाना पीना सब को छोड़ कर पूरा दिन रोते हुए पेड़ परीता शाम होने पर भी बेटा गर ना पोचने पर पापा उसे डूनते डूनते पहाड़ी के उपर गए पापा को देखते ही भलड का पेड़ से नीचे उतर कर पापा बहुत बुलाने पर भी कोई नहीं आया मैं बहुत डर गया बोल कर रो रहा था तब शेर एक बकरी को ले जाने पर पहले उदास हुए पर बेटे की कुशलता को देखकर पापा ने सास लिया अगर एक बार तुमारा जूट पकड़ा गया तो तुमारे सच बोलने पर भी कोई फाइदा नहीं उस दिन से वह लड़के ने कभी जूट नहीं बोला इस कहानी से यह सीख मिलता है कि हर वक्त सची बोलना चाहिए अच्छे संसकारों वाला बेटा रामपुर नामक एक गाउ में लीला और प्रसाद के तीन बेटे थे वनराज, राम और संजय वो तीनों अपने पिता के साथ खेती करते थे वो अपने खेत में अलग-अलग किसम की खेती करते थे प्रसाद ने अपने होश्यारी से अपने बच्चों के लिए कुछ धन डॉलत एकखटा कर रखी थी कुछ दिन बाद वो बिमार हो गया और उसकी मृत्यों हो गई पिता के गुजरने के बाद उन तीनों भायों ने तीस एकड़ जमीन और चार बेलों को आपस में बाट लेना का फैसला किया तीस एकड़ जमीन को तो उन्होंने दस-दस करके बाट लिया पर चार बैलों को कैसे बाटे ये सोच रहे थे ये चोटा बैल बेच कर जितने भी पैसे आए वो हम तीनों आप बाट लेंगे तक दूसरे भाई ने कहा हमें ये बैल नहीं बेचनी चाहिए खेट के कामों में हमेशां दो बैलों की जरूत परती है हम बारी बारी से इस दूसरे बैल को इस्तिमाल कर लेंगे चोटे भाई ने जवाब दिया हाँ हाँ दूसरा बैल क्यों खरीदे इससे ही हम तीनों बिलकर इस्तिमाल कर लेंगे चोटे बैल की समस्या हल हो गई थी तो तीनों भाई और उनकी मा बहुत खुश हुए जब जब उन्हें दूसरे बैल की जरूरत पड़ती थी तो वो चौता बैल अपने साथ ले जाते थे कुछ दिन बाद उन दोनों ने देखा कि राम रो रहा था दोनों भाई उसके पास आकर उसके रोने की वज़ा पूशने लगे तब उसने जवाब दिया कि उसका बैल मर गया है तब संजे ने उससे कहा परिशर मत हो भाई हमारा चौता बैल है ना आप उसको ले लो वनराज ने भी उसकी बात पर हामी भर ली दोनों की इस फैसले से राम बहुत खुश हुआ एक बैल से काम नहीं चलेगा कहकर कुछ दिन उसके चौते बैल के साथ संजे का बैल भी ले गया ऐसे ही कुछ दिन गुजर गये कुछ दिन बात संजे को अपनी बैलों की जरूरत पड़ गई तब वो अपने बड़े भाई के पास गया और उससे उसकी बैल मांगने लगा तब बड़े भाई ने जवाब दिया तुम बहुत गलत समय पर आए हो कल ही मेरे बैल का पैट तूट गया है वो दुखी मन से कहने लगा तब वो राम के पास गया उसने भी अपने चोटे भाई को बहाना बना कर बाट टाल दी कुछ दिन बाद लेला की तब्यद भी खराब हो गई और वो अपने तीनों बेटों को अपने पास बुला कर कहने लगी बीटा मुझे लगता है कि मेरे पास अब ज्यादा समय नहीं है तम तीनों मुझे से वादा करो कि हमेशा साथ मिल जुल कर रहोगे इतना कहकर वो अपने हाथ से चार सोने के सिक्के अपने चोटे बेटे संजय को देने लगी तब राम ने कहा सारे सोने के सिक्के संजय को देना इंसाफ नहीं है मा वन्राज भी कहने लगा इसमें हमारा भी तो कुछ हिसा होना चाहिए मा ने जवाब दिया तुम दोनों तो इंसाफ की बात ही मत करो राम तुमने तुम्हारी बैल बेच दी और इनसे कहा कि वो मर गई है और तुमने चौथी बैल भी ले ली और वन्राज तुमने संजे की बैल कितने बार इस्तेमाल की पर जब उसे तुम्हारी बैल की जरूरत थी तब तुमने भी तो बहाने बनाए ना तुम धोके बाज नहीं पर तुम्हें इंसाफ भी तो नहीं किया लेकिन संजे ने हमेशा तुम दोनों को अपना बड़ा भाई माना है तुम्हारी इज़त की और जब भी कोई महमान तुम्हारे पास आता था तो तुम उससे मूँ फेर लेते थे संजे हमेशा उनका आदर सतकार किया करता था मैंनी उससे तुम्हारी सारी सच्छाई भी बता दी थी तब संजे ने कहा कि मेरे बड़े भाई है वो अगर वो ऐसा कर रही है तो जरूर उनकी कोई मुसीबत होगी वो जितना भी कमाता उससे अपना और अपने परिवार का खया रखता था इसलिए मैं ये सोने के सिक्कों को अपने अच्छे संस्कारों वाले बेटे को ही दोंगी ये मेरा स्त्रीधन है इस पे सिर्फ मेरा याक है मां के ये फैसले को सुनकर दोनों बड़े भाई शर्मिंदा हो गए और अपने छोटे भाई के जैसे ही बनने लगे इस क पुरुष कबूतर की हिम्मत एक गाउ में सावित्री नाम की बक्त रहती थी उनके गर के आंगन में ही एक भड़ा सा पेड था और उस पेड पर कबूतरों का जोड़ा रहता था वह जोड़ा हमें शक्कुशी से साथ साथ रहता था खाने के लिए हूँ या गूमने के लिए वे धोलो साथ ही जाते उनको कभी भी खाने की कमी नहीं होती हर दिन बक्त सावित्री के हाथ से बनाई हुई प्रसाथ को काकर बिना किसी परशानी या चिन्ता से एक कुशी से रहते थे और सावित्री भी उनकी बहुत अच्छे से खयाल रखती उदर पास के एक पहाड़ी पर एक बाज रहता था उसकी नजर हमेशा अच्छे से दिखने वाले उन कबूतरों के जोड़े पर ही थी इन कबूतरों का किसी भी तरह शिकार करने के लिए उसने एक चाल चली और उड़ता हुआ आकर गर के चट पर बेट गया उन दोनों कबूतरों में से किसी एक को तो उसे उठा ले जाने की आश्या थी तब ही सावित्री गर से बाहर निकल कर उस पर लाटी सेखने पर बास कुछ की चाल ना चल पाया वह सब कुछ देखने वाली स्त्री कबूतर ने अपने पती से कहा आपको पता है क्या वह बास पूरे दिन हमारे लिए देख रहा था हम इधर से कई दोर चले जाएंगे तो अच्छा होगा करके बूली तब पुरुष कबूतर ने कहा भागना तो डरपोक के लक्षन है वह जेंगली पक्षी है उससे हम कैसे लड़ सकते हैं बताओ परिशान होकर बोली स्त्री कबूतर तुम तो बस देखते रहो उस बास से मैं कैसे लड़ता हूं बोलकर बहुती हिम्मत से पुरुष कबूतर ने कहा एसे कुछ दिन बीद गए सावित्री काम होने पर अपने निष्टदारों के पास दूसरी गाउं में गई उस गर में कोई नहीं करके जानने वाला बास तेजी से उड़ता हुआ आकर गर के आंगन के पेड़ के पास बैठ गया और निष्टधर पुरुष कबूतर को अपने नाखूनों से उटा कर ले जाने की कोशिश किया फिर भी बिना डरे पुरुष कबूतर बास के साथ बहुत हिम्मत से लड़ने लगा ऐसे बास और कबूतर के बीच बहुत देर तक मानो एक चोटा सा युद्ध ही हुआ उदर रहना टीक नहीं करके जानने वाले जोडी कबूतर उनकी मालकिन सावित्री के वापस लोटने तक दूसरी जगा देख कर रहने लगे इस कहानी की सीख है कि परिशानिया आने पर बिना डरे हिम्मत से सामना करना चाहिए